हमारे रिश्यमुनियों का कहना है कि आप चाहें तो हावा में तैर सकते हैं, पानी पर चल सकते हैं, पूरी दुनिया जीत सकते हैं लेकिन अपने मन की चाहल समझना इन सब कामों से कठिन काम होता है। को खीच कर वापस उसी सिग्रेट के पास लाकर खड़ा कर देता है। और ये बात सिर्फ सिग्रेट पर लागू नहीं होती। हमारे जीवन में, हम सब के जीवन में बहुत सारे ऐसे काम होते हैं, ऐसी आदते हैं जिने हम छोड़ना चाहते हैं लेकिन हम चाहकर भी उन आदतो को छोड़ नहीं पाते हैं, लेकिन अगर हम प्रयास करके अपने मन के दृष्टा बन जाते हैं, उसके साक्षि बन जाते हैं, तो हम अपने मन की चाल को पकड़ सकते हैं, और अगर एक बार हमें अपने मन की चाल पकड़ में आ जाए, तो फिर हम कोई भी आदत छोड़ सकत हैं जैसे कि ब्रह्मोरत में उठने की या फिर कोई भी ऐसा काम जिसे करने में हमें आलज से आता है क्योंकि हमारी आदतों के पीछे मूल भूत बिंदू हमारा मन ही होता है और हम उसे ही नजर अंदाज करके चलते रहते हैं और बाद में पस्ताने के सिवाए हमारे पास कोई जारा नहीं बचता आज की जो बहुत कहानी मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ उसमें आपको कुछ ऐसे तरीके पता चलेंगे जिससे कि आप अपने मन की चाल को भली भांती पकड़ सकते हैं उसको जान सकते हैं उसका नेरिक्षण कर सकते हैं और उसके बाद अपनी आदतो में वो बहुत उच्चुक रहता था एक दिन गुरू ध्यान पर चर्चा कर रहे थे ध्यान किस प्रकार किया जाता है और ध्यान का क्या महत्तव होता है इसी पर चर्चा चल रही थी आश्रम के सभी शिश्य मौन होकर अपने गुरू की बातों को सुन रहे थे गुरू उनको स ध्यान करते समय आपको निरंतर अपने मन का निरिक्षन करना होगा कि आपके मन के अंदर किस प्रकार के विचार आते हैं। गुरु अपनी बात पूरी कर पाते, इससे पहले ही वो वाचाल सिश्य बीच में ही बोल पड़ा। उसने कहा गुरु जी मैं बहुत दिनों से अपने मन का निरिक्षन कर रहा हूँ, मैं हर आने जाने वाले विचार को बड़ी गहराई से देखता हूँ, समझता हूँ, लेकिन उसके बावजूद मेरे मन की आदतों में कुछ बदलाव नहीं आ रहा है, मैं अकसर सुबह देरी स उठता हूँ, और रोज रात को मैं यही सोच कर सोता हूँ, कि मैं सुबह जल्दी उठोंगा, जल्दी उठकर ध्यान करूँगा, अपने मन का निरिक्षन करूँगा, लेकिन मैं ये कर नहीं पाता हूँ, मैंने अपने साथी शिश्यों से भी इस बारे में चर्चा की, लेक उठकर निरिक्षन कैसे कर पाएंगे, जब तक हम अपने मन के विचारों का, अपने मन की आदतों का, एक दूसरे के सामने जिक्र नहीं करेंगे, उसकी चर्चा नहीं करेंगे, उस पर बहस नहीं करेंगे, तब तक हम चुप रहकर अपने मन को कैसे समझ पाएंगे, किर्प आवाता है, वो क्या महसूस करते हैं ध्यान करते वक्त? कम से कम आश्रम में इन बातों की तो चर्चा होनी चाहिए? गुरू ने उस वाचाल शिशे से पूछा कि तुम दूसरों के मन की बात क्यों जानना चाहते हो? उससे तुम्हारा क्या फायदा होगा? क्या तुम्हें आत वाचाल शिशे ने अपने गुरू से इस प्रकार की उत्तर की अपिक्षा नहीं की थी। उसने सोचा कि बात तो गुरू जी ठीक कह रहे हैं। इससे मेरा क्या फाइदा होगा। अगर मैं दूसरे के मन की बात जान भी लूँगा या फिर दूसरों के सामने अपने मन की बात भी दूँगा तो उससे मेरा क्या फाइदा होगा। क्या मैं अपने मन को समझ पाऊंगा। वो वाचाल शिशे अपने ही द्वारा किये गए प्रशन में उलज चुका था। उसके पास इसका कोई उत्तर नहीं था। लेकिन फिर भी उसने दूसरे शिश्यों के सामने अपन करते हैं तो इससे तो हमें भी ध्यान लगाने में आसानी रहेगी। हम भी अपने ध्यान में उसी प्रकार अपने विचारों का निरिक्षन कर पाएंगे। अपने मन को समझ पाएंगे। क्या आपको नहीं लगता कि गहरा ध्यान लगाने के लिए किन बातों का ध्यान रख पाता है और अगर वो तुम्हें अपनी मनोदशा बता भी दे कि किस प्रकार वो अपने मन का निरिक्षन करता है अपने विचारों का निरिक्षन करता है तो तुम्हें क्या लगता है कि ये जानकर तुम भी गहरे ध्यान में उतर पाओगे अगर तुम ऐसा सोच रहे हो तो मै मैं तुम्हें एक बात बता दू कि तुम अपने ही मन के बनाए हुए जाल में खुद भजजाओगे अगर तुम्हें कोई ऐसी प्रकरिया पता चल गई कि गहरे ध्यान में किस प्रकार प्रवेश किया जाता है तो तुम्हारा मन उसी प्रकरिया का अनुसरण करने की कोशिश क करेगा तुम वर्तमान में उपस्थित होकर अपनी मनों दशा नहीं समझ पाओगे बलकि तुम्हारा मन तो उस प्रकरिया के विचारों में उलजा रहेगा तुमने अपने मन को एक काम दे दिया करने के लिए और तुम्हारा मन उसी काम को करता रहेगा तुम भी उस काम में समलित हो जाओगे, तो तुम अपने मन का निरिख्षन किस प्रकार कर पाओगे, क्योंकि तुम तो खुद अपने मन के साथ समलित हो गए, तुम तो खुद अपने मन के साथ एक हो गए, गुरु जी ने बताया कि तुम अपने मन को तभी समझ सकते हो, जब तुम अपने मन से अलग हटकर अपने मन को देख पाओ, अपने मन की चाल को दूर से खड़े होकर समझ पाओ, जिस भी विश्य को या जिस भी चीज को तुम्हें समझना हो तुम्हें उसे अलग होकर देखना होगा अगर तुम उसके साथ एक हो गए तो तुम उसको कभी नहीं समझ पाओगे तुम उसके साथ समलित हो जाओगे जिस प्रकार तुम अपने विचारों को समझने की कोशिश करते हो लेकिन विचारों को समझते समझते तुम अपने ही विचारों में खो जाते हो कभी अनुभाव किया है तुमने शिश्य ने हां में सर हिलाते हुए कहा कि गुरू जी जब भी मैं अपने विचारों का निरिक्षन करने लगता हूँ तो ऐसा ही होता है मैं अपने ही विचारों में खो जाता हूँ कुछ समय बाद मुझे ध्यान में आता है कि मैं अपने विचारों का निरिक्षन कर रहा था तो उसके बाद मैं फिर से अपने विचारों का द्रश्टा बन जाता हूँ, उनका साक्षी बनने की कोशिश करने लगता हूँ, लेकिन कुछ समय बाद मैं फिर से अपने विचारों के साथ एक हो जाता हूँ गुरू जी ने सभी शिश्यों को समझाते हुए कहा कि जिस प्रकार एक गुस्से से भरा हुआ आदमी कभी भी अपने गुस्से का निरिख्षन नहीं कर पाता क्योंकि वो खुद अपने गुस्से के साथ एक हो जाता है वो अपने गुस्से को ही अपना अस्तित्तू मान लेता है और इसलिए वो ये कभी नहीं देख पाता कि ये गुस्सा उसके मन को किस प्रकार प्रभावित कर रहा है किस प्रकार ये गुस्सा उसके मन को दुखी कर जाएगा वो कभी नहीं देख पाएगा क्योंकि उसके पास वो कला नहीं है कि वो अपने गुस्से को अपने से अलग करके देख पाए इसी चीज के लिए सारे अभ्यास बने हुए हैं ताकि तुम सिर्फ एक दृष्टा, एक साक्षी बनकर सबी चीजों को उसके परिपूर्ण, उसके असली स्वरूप में देख पाओ और जब तुम सबी चीजों का, सबी विचारों का असली स्वरूप देख लेते हो तब तुम्हें उसकी अनिक्तेता पता चलती है तब तुम्हें पता चलता है कि ये सब आने जाने वाले चीज़े हैं लेकिन चेतना, consciousness वो हमेशा इंसान के साथ रहती है वो द्रश्टा, वो साक्षी जो उसको देख रहा है वो हमेशा जीवित रहता है वो कभी नहीं मरता, वो नित्य है और वही चेतना होती है चेतना किसी भी चीज से कभी भी बंदी हुई नहीं होती, चेतना तुम्हारा होश है, दूसरी चीजों को उनके स्वरूप में देख पाने की कला तुम्हें तुम्हारी चेतना से ही मिलती है जितनी प्रगाड तुम्हारी चेतना होगी, उतने ही अच्छे तरीके से तुम चीजों से अलग हटकर उनको देख पाने में सक्षम हो पाओगे इसलिए अपनी चेतना को उपर उठाने का काम करो ताकि तुम अपनी चेतना से किसी भी चीज़ का असली स्वरूप देखने में सक्षम हो पाओ शिश्य ने पूछा कि गुरू देव आपकी बातें कुछ-कुछ तो समझ में आ रही हैं लेकिन एक बात समझ में नहीं आई कि अपनी चेतना को उपर उठाने के लिए अपने आपको ज्यादा होश में रखने के लिए हमें क्या करना होगा इस पर चर्चा करते हुए गुरू ने बताया कि तुम मोन होकर सुप होकर सिर्फ अपने विचारों को अपने मन की प्रिक्रियाओं को अपने अनुभावों को देखना शुरू करो तुम्हारे अनुभाव आते हैं तुम्हारे अनुभाव चले जाते हैं वो अनित्य है वो हमेशा हमारे साथ नहीं रहने वाले लेकिन हमारा मन उनी अनुभाव को पकड़ने की कोशिश करता रहता है जब तुम्हे कोई अच्छा अनुभाव होता है तो तुम्हारा मन चाहता है एक सिगरेट पीने वाले के साथ वही होता है एक शराब पीने वाले के साथ और वही होता है हर बुरी आदत अपनाने वाले के साथ कि उसकी चेतना उसके मन की गुलाम हो जाती है अगर तुम अपनी चेतना को अपने मन से आजाद करना चाहते हो तो सबसे पहले मौन रहना स चुप रहना सीखो, तुमारे ज्यादा बोलने की आदत, तूसरों से उनके अनुभव सुनने की आदत तुमारे मन को और ज्यादा भर देगी। रहना ही हमारा असली सोरोप होता है, लेकिन हम उसे भूल चुके हैं अपने मन के अधीन होकर, इसलिए अपनी चेतना को अपने मन से छुटकारा दिलाना होगा। इसके लिए तुम चुप रहकर अपने मन के विचारों को देखना शुरू करो, उसके अनुभवों को महसूस करना शुरू करो। जब तुम अपने मन के साक्षी हो जाते हो, अपने मन के दृष्टा हो जाते हो, उसे देखने वाले हो जाते हो, तब तुम्हें पता चलता है कि तुम्हारे मन में एक विचार जाता है तो दूसरा जाता है, दूसरा जाता है तो तीसरा जाता है, और इस प्रकार जिस तरह स भूमी में अनेको अनेक विचार आते और जाते रहते हैं लेकिन धीरे धीरे हम उनसे जुड़ते नहीं हैं उनके साथ बेहने नहीं लग जाते उनके साथ खो नहीं जाते बलकि उनको साक्षी होकर बस देखते रहते हैं और देखते देखते धीरे धीरे उस सभी विचार विल चलता है हमें पता चलता है कि हमारी जेतना ही हमारा असली आनंद है वही हमारा स्वरूप है और उसके लिए अपने मन की भूमी से खर्पतवार हटानी जरूरी होती है उसके लिए मेनत नहीं करनी बस उन विचारों को देखते रहना है एक विचार जाता है तो दूसरा जाता ह तो तीसरा आता है, बस देखते रहो, देखते रहो, साक्षी बने रहो, त्रिष्टा बने रहो, और देखते देखते वो विचार विलीन हो जाते हैं, लेकिन इसके लिए तुमें चुप रहकर अभ्याज करना होगा, चुप रहकर अपने विचारों का आत्म निरिक्षन करना होगा, अपने मन की भावनाओं को समझना होगा, कब तुम्हें गुस्सा आता है, कब तुम्हें खुशी होती है, उसे अलग खड़े होकर देखना होगा, जब भी हमें गुस्सा आता है, या खुशी होती है, या किसी से ग्रणा होती है, तो हम तच्छन उत्तेजित हो जाते ह और उत्तेजित ना हों, शान्त रहें, शिथिल रहें, तो हम अपने मन की भावनाओं को समझ सकते हैं, उनको जान सकते हैं, और जब हम अपने मन की भावनाओं को जानने लगते हैं, तब हमें पता चलता है कि कोई भी भाव हमेशा नहीं रहता, एक भाव जाता है तो दूसरा चलाता है, खुशी हमेशा नहीं रहती, दुख हमेशा नहीं रहता, गुस्सा हमेशा नहीं आता, गिरणा हमेशा नहीं होती, जब इन बातों को हम समझने लगते हैं, तो ये सारे भाव हमारे अंदर से बिलीन होने लगते हैं, और सिर्फ एक प्रेम, एक आनंद हमारे अंदर बच जाता है। उसे ही हम परमानंद कहते हैं और वही हमारा असली स्वरूप होता है। इसलिए अपने मन की चाल में तुम खुद मत भच जाना, अपने मन की चाल को दूर खड़े होकर बस देखते रहना और देखते देखते वो चाल तुमारा मन पूरी तरह से बिलीन हो असल में मन का विलीन होना ही ध्यान में प्रवेश होता है। जब तक हमारा मन हावी होता है तब तक हम ध्यान में प्रवेश नहीं कर पाते। क्योंकि हमारा मन करेगा तब हम ध्यान करेंगे और जब हमारा मन नहीं करेगा तब हम ध्यान नहीं करेंगे। और ऐसा हर काम में लागू होता है लेकिन एक बार अगर हमारा मन विलीन हो जाता है तो हम हर काम में ध्यान लगा सकते हैं और ध्यान ही हमारा असली स्वरूप बन जाता है वही चेतना बन जाती है इस ग्यान भरी चर्चा को सुनकर सभी शिश्य प्रसन्न हो गए लेकिन गुरू ने उन्हें चे लेकिन ये बातें हमीशा कोई तुम्हें नहीं सुनाएगा और इसी वज़े से तुम्हारा मन हमेशा प्रसन्य नहीं रह पाएगा। अगर तुम्हें असली आनंद की खोज करनी है ऐसी प्रसनेता हासिल करनी है जो कभी विलीन नहो तो तुम शान्त होकर मौन होकर भावना रहित होकर अपने विचारों और अपने भावनाओं को देखना शुरू करो उसके बाद तुमें खुद ही महसूस होगा कि चेतना जो होती है वो शास्वत होती है वो कभी नहीं मरती और बाकी सबी चीजें अनित्ते हैं वो खत्म हो जाएंगी वो मर जाएंगी वो पीछे चूट जाएंगी कोई भी चीज इस संसार में शास्वत नहीं होती सिवाए हमा जब हमारे प्राण छूटते हैं तो हमारे सरीर से सबसे पहले हमारी चेतना ही निकलती है इसलिए चेतना कभी ने मरती गुरू ने सभी को निर्देश देते हुए कहा कि आज हम मौन रहकर अपने मन के विचारों और उसकी भावनाओं पर ध्यान लगाएंगे ध्यान लगाए पारंगत हो जाओगे और इसके बाद गुरू ने सभी को ध्यान लगाने का संकेत किया तो दोस्तों कैसी लगी ये कहानी आपको कमेंट शेक्षन में जरूर बताना और अच्छी लगी हो तो इस सेनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को जरूर प्रेस कर देना तो मिलते हैं किसी अगली कहाने में तब तक के लिए अपना खया